हेलो फ्रेंस खुशी नीटिंग क्रेशन में आपका स्वागत है देखे फ्रेंस आज हम ये 5 साल की गर्ल का फ्रोक बनाना सीखेंगे कि किस तरह से बनाएंगे देखे चोली मैंने बना कर रखी है ये चोली हमने पहले भी अपने चैनल पर अपलोड की हुई है वहां से देखक सकते हैं यह हमने पास साल के लिए बनाई है वह हमारी वन येर गर्ल के लिए है इसमें हमने क्या चेंज किया है देखे यहां पर गले पर हमने इसमें चेंज किया है इसमें हमने 96 चेंड ली है 96 चेंड पर हमारा ये पैटरन स्टार्ट हुआ है देखे इसमें हमने ये फ्रे जाए एक एक फंध हमारा यह कोरणर वला में बना सब्सफिyk Ela करें 26 आगवार ए sharpen सब्स ऩाया यह चोlles कोंड़े की और आगशाइम है कि यह बीत पर इवारे लागशा वन इक शलस बबद के उपर, बरद देखें सब्सक्राई, टाइक रड़ च पर एंवा का है तेरा रो बनाकर हमने इसे complete किया है, शे रो, साथ रो हमने देखिए यहां पर बनाई है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, साथ रो बनाने के बाद हमने arm hole की cutting की है, और बाकी का हमने आगे बनाया है, चलिए अब इस पर घेरा बनाना start करते हैं, देखें यहां से हम इ जाए एक, दो, तीन. दागा लेंगे, और सीम यही पर हम दो डबल क्रोशिया बनाईगे, इस दागा लेंगे और सेंगेशन चीन चैन के अंदर रो लिकपाँ में दो. हम दो बार दाज आगा लेंगे, यहां की देखेंगे 1-2-3 तीन, हम ने च्यार दागा, लिया और एक, दो, तीन 3 chain हमने skip कि है 4th chain के अंदर हम V बनाएंगे 1 double crochet, 2 chain और 1 double crochet फिर से 1, 2, 3 chain बनाई, धागर लेंगे और यहाँपर देखिए 1, 1, 2, 3 और 4th chain में हम 4 double crochet की करली बनाएंगे एक बार बनाया फिर से बनाएंगे दो दो चेन और फिर से हम दो डबल क्रोशिया तीन चेन बनाएंगे एक दो तीन और नीचे से हम तीन चेन स्किप करेंगे एक दो तीन और फॉर्थ में हम वी बनाएंगे एक दो और फिर से वन डबल क्रोशिया तो देखे इस राउंड में हम तीन चेन लेंगे और नीचे से तीन चेन की हम गैपिंग लेंगे और फॉर्थ चेन में हम डबल वी बनाएंगे एक बार हम च्यार डबल क्रोशे की कली बनाएंगे एक बार हम वी बनाएंगे बीच में हम तीन चेन स्किप करेंगे हर फॉर्थ के अंदर हम बनाते हुए यह पैटरन राउंड कम्प्लेट करेंगे देखिए राउंड अमारा कम्प्लेट हो चुका है और यहां पर हमने इसे जॉइंट किया है और अब हम इसमें सेंटर में आ गए हैं फिर से यहां पर हम च्यार डबल क्रोशे की कली बनाएंगे एक दो ती तीन और फिर बीच में हम यहां पर एक और डबल क्रोशे बनाएंगे यह दो बन गए दो चेन लेंगे और फिर से हम यहां पर दो डबल क्रोशे बनाएंगे तो देखिए यह हमारी चार डबल क्रोशे की कली बन गई है अब हम इसमें देखिए अब हम यहां पर तीन चेन ल एक, दो, तीन, चार, देखिए, आठ डबल क्रोशे हमने बना लिया है, दो, चार, छे और आठ, आठ डबल क्रोशे बनाने के बाद फिर से तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, और फिर यहां पर हम चार डबल क्रोशे की कली बनाएंगे, इस राउंड में हम ऐसे ही करेंग चार डबल क्रोशे की कली के ऊपर हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे और वी के अंदर हम वी के अंदर हम आठ डबल क्रोशिया बनाएंगे देखिए यह हमने चार डबल क्रोशे की कली बना ली है और फिर से हम यहां पर आठ डबल क्रोशिया बनाएंगे तो देखे यहाँ पर हम इस तरह से करेंगे 4 डबल क्रोशे की कली के ओपर 4 डबल क्रोशे वी के अंदर हम 8 डबल क्रोशे बनाएंगे और बीच में हम 3-3 की चेन लेंगे इस तरह से हम राउंड कम्प्लीट करेंगे देखे राउंड हमारा कम्प्लीट हो चुका है अब हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे एक दो तीन और यह देखे हमारी चार डबल क्रोशे की कली है एक हमने बना लिया एक और बनाएंगे यह दो डबल क्रोशे बनाया अब हम यहाँ पर दो चेन बनाएंगे और फिर से यहा बनाया, एक बार और बनाया, तो यह टोटल हमारे पास चार बन गए, अब देखे जितनी भे हमारे यह पैटर्ण है, इसमे हम दो चेन लेंगे, एक दो दो, धागा लेंगे और देखे यह घ्टाणी पहले पहली, इह हमने आ quantum Warszawm के gekommen देखे जोतल दो फिर आपर लेंगे ले कआ पूर्ट इब कुरोश्या बनाएंगे तैपिर से एक चेन लेंगे एक के नेकस्ट में घए और ती डबल क्रोशिय के अंदर डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक चेन की हम गैपिंग लेंगे यह एक और बनाया एक चेन और फिर से हमने डबल क्रोशिया बनाएंगे अब देखे यह तो हमारा कुछ इस तरह से बना अब हम यहाँ पर फिर से दो चेन बनाएंगे एक दो धागा लेंगे और यह आगे हमारी चार डबल क्रोशे की कली है तो हम यहाँ पर चार डबल क्रोशे बनाएंगे देखे एक बार बनाया एक बार और बनाया अब हम यहाँ पर दो चेन लेंगे और फिर से दो डबल क्रोशिया, फिर दो चेन, और यह हमारा फर्स डबल क्रोशिया है, इसके अंदर डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक चेन लेंगे, और नेक्स में जाएंगे, यहां पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, देखे, कुछ इस तरह ऐसे, तो देखे, यह जो हमन बनाते हुए यह कुंप्लीट करेंगे नियराओंड कुंप्लीट और यहाँ पर हमने चैर डबल कुरोशे की कर्ली बनाई हैं अब हम इसमें तीन चेंट बनाई अब करेंगे यहाँ पर किए और तो हम यहाँ से सिंगल उन करेंगे यहाँ से वंगाु में नियुक्ष चेन तरह नियंगे नं करना दोडू ती स November नियुक्त में कजंएचों की पाथा न्युक्त मेंphase के बीच में फिर से एक दो तीन और बीच में जोइंट करेंगे एक दो तीन फिर से बीच में एक दो तीन और बीच में एक दो तीन फिर से बीच में देखिए इस तरह से हमने से जोइंट किया फिर से हम तीन चैन लेंगे एक दो तीन धागा लेंगे और यहाँ पर हम चार डबल क्रोशे की कली बनाएंगे एक बनाया और बनाया दो दो चेन और फिट से हम यहाँ पर दो डबल क्रोशे बनाएंगे देखिए इस तरह से एक बार और यहाँ पर हम तीन चेन बनाएंगे एक दो तीन और देखिए यहाँ पर जोइंट करेंगे इस तरह से फिर से एक दो तीन और बीच में हर बार हम तीन चेन लेंगे और यहाँ पर हम इसे बीच में जोइंट करेंगे तो देखे इस तहा से यह हमारा round बनेगा इसे बना कर हम complete करेंगे देखे राउंड हमारा complete हो चुका है और यहाँ पर हमने यह 4 double crochet की कली बनाई है अब फिर से हम यहाँ पर 3 chain बनाएंगे यह 3 chain बनाईगे और देखे अब हम यहाँ पर बीच में जो हमने यह chain बनाई थी इनके बीच में हम इसे इस तरह से जोइंट करेंगे फिर से 1,2,3 और यहाँ पर जोइंट करेंगे 1,2,3 इस तरह से 1,2,3 फिर बीच में 1,2,3 फिर से बीच में 1,2,3 यहाँ पर बीच में देखे यह जाली हमारी इस तरह से बनेंगे अब हम यहाँ पर 3 chain बनाएंगे 1,2,3 धागा लेंगे और यहाँ पर हम 2 double crochet बनाएंगे यह 2 double crochet बनाएंगे दो chain और फिर से हम यहाँ पर 2 double crochet बनाएंगे देखे कुछ इस तरह से बनाते हुए हम यह round complete करेंगे देखे यहाँ पर हम इसे हमारा यह round complete हो चुका है और इसे हम सेंटर में ले आएंगे यहाँ पर हम 1,2,3 chain बनाएंगे फिर से हम double crochet यह 2 बन गए दो chain बनाएंगे फिर से यहाँ पर हम 2 double crochet बनाएंगे दो chain और double crochet दो देखे इस तरह से हमने यह तीन बार बनाएंगे और यहाँ पर देखे एक दो तीन च्यार पांच पांच राउंड बनाने के बाद यह च्यार डबल क्रोशे की करली पांच बार बनाने के बार बाद हमने यह च्छटे राउंड में बनाई है अब हम आगे यह पैटरन बढ़ाते हुए जाएंगे तो हर च्छटे पैटरन पर राउंड में हम च्छटे राउंड में यह वाला भाग हम बनाएंगे और इससे जब भी हम यह बनाएंगे तो हमा जोइंट किया, फिर से एक, दो, तीन, और बीच में जोइंट करेंगे, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, फिर से इसे जोइंट करेंगे, एक, दो, तीन, धागा लेंगे, और यहां पर देखें, यह हमारी चैर डबल क्रोशे की कली है, यहां पर भी हम यह तीन बार बनाएंगे ऐसे ही, धागा लेंगे double crochet, एक और double crochet, यह दो बनाए, दो chain फिर से दो double crochet, दो chain बनाएंगे, फिर से हम यहाँ पर दो double crochet एक, दो, देखिए इस तरह से, तो हम यह round इसी तरह से बनाते हुए के के लौएंगे देखिए रवाण्ड हमारा कम्प्लीट हो चुका है और अब हम इसके 7 रौंड में है, 7 रौंड में देखिए Self 2 मैं क्या करेंगे, यह भी मद आंदर हम एसे सेंटर में लेकर आएंगे और एक ईक दो तीन तीन चेन बनाएंगे धागा लेंगे फिर से हम यहां पर देखिए हमने तीन बनाए थे इसके अंदर हम चैर डबल क्रोशे की कली बनाएंगे एक इसके अंदर बनाएंगे तो इस बार हम दो बार चैर चैर डबल क्रोशे की कली बनाएंगे यह दो डबल क्रोशे बनाया दो च तीन चेन बनाएंगे एक दो तीन धागा लेंगे और यहां पर फिर से हम चैर डबल क्रोशे की कली बनाएंगे एक बार बनाया एक बार और बनाया दो दो चेन और फिर से हम यहां पर दो डबल क्रोशे एक बार बनाया एक बार बनाया देखिए इस तरह से हमने चैर डबल क्र गर यहां पर हमने बनाई आप द्धागर लेंगे और यहां पर हम तीन बनाएंगे एक, दो तीन और देखें यहां पर यह हमारा प्रेटर्न है तो इसे हम यहांपर जोईंट करेंगे इस तरह से एक, दो, तीन चेन लेंगे बीच में जॉइंट करेंगे फिर से एक, दो, तीन यहाँ पर जॉइंट करेंगे एक, दो, तीन और यहाँ पर जॉइंट करेंगे बीच में यह देखे तीन बार जा लिया गई एक, दो, तीन देखे इस तरह ऐसे फिर से बनाएंगे एक दो तीन चेन लेंगे अब देखे यहां पर फिर से हमारे पास यह तीन बार हमने दो दो डबल क्रोश्या बनाया था तो इसमें हम यहां पर चेर्ट डबल क्रोश्या की कली बनाएंगे एक बार बनाया एक बार और बनाएंगे दो दो चेन और फिर से यहाँ पर दो डबल क्रोश्या एक बार बनाया एक बार और बनाएंगे यह देखिए इस तरह से तीन चेन लेंगे एक दो तीन और यहाँ पर हम दो डबल क्रोश्या एक दो दो बार बनाया दो चेन और फिर से हम यहाँ पर दो डबल क्रोश्या एक, दो देखे इस तरह से देखे इस तरह से बनाते हुए हम यह round complete करेंगे देखे बनाते हुए हम यहां तका गए है और हमारा round complete हो चुका है अब हम यहां पर तीन chain बनाएंगे देखे यह हमारा आठवा round है और आठवे round को हम ऐसे ही बनाएंगे जैसे हमने सात्वा राउंड बनाया था सेम ऐसे ही यहां पर हम च्यार डबल क्रोशे की कली बनाएंगे एक दो चेन लेंगे और फिर से हम यहां पर दो डबल क्रोशिया देखे यह बनाई हमने च्यार कली तीन चेन लेंगे धा कर लेंगे और यहां पर हम फिर से च्यार डबल क्रोशे की के जैसे हमने साथ वा राउंड नहीं वैसे ही हम ये आठ वा राउंड बना कर कंप्लीट करेंगे यहाँ पर दो डबल क्रोश्य देखें इस तरह से फिर से 1-2-3 अब देखें यहाँ पर हमारे पास एक दो तीन और फिर से हम यहाँ पर इसे जोइंट करेंगे देखे इस तरह से एक दो तीन धागा लेंगे और यहाँ पर फिर से हम च्यार डबल क्रोशे की कली बनाएंगे देखिए अब हम यह चार डबल क्रोशी की कली बन गई अब हम तीन चेन लेंगे एक दो तीन धागा लेंगे और यहाँ पर हम दो डबल क्रोशी अबनाएंगे एक दो दो चेन लेंगे और फिर से हम यहाँ पर दो डबल क्रोशी अबनाएंगे एक, दो, देखिए जैसे हमने साथ वा बनाए था से वैसे ही हम आठ वा बनाएंगे, सिर्फ हम यहाँ पर बीच में दो चेन बनाएंगे, इस तरह से, बनाते हुए हम यह राउंड कम्प्लीट करेंगे, देखिए आठ राउंड हमारे कम्प्लीट हो चुके हैं, अब हम इसे यहाँ पर सेंटर में लेकर आएंगे, चार डबल क्रोशे की कली बनाएंगे, इसके लिए हमने तीन चेन बनाए, डबल क्रोश्या, दो चेन, और फिच से हम यहाँ पर डबल क्रोश्या, एक बार बनाया, एक बार और बनाया, तो यह देखिए चार डबल क्रोशे की कली बन हम double crochet, 3 chain, फिर से यहीं पर हम double crochet, देखें यह हमारी V बन गई, 1, 2, 3 chain ले, 4 double crochet की कली बनाएंगे, 1, 2, 2 double crochet बनाया, 2 chain, और फिर से हम यहाँ पर 2 double crochet, 1, 2, देखें यह वाला round हमारा, 9th round है यह, यह हमारा ऐसे ही बने का जैसे यह बनाया था, हमने, 4 double crochet की कली, 3 chain, और फिर से हमने यहाँ पर V बनाया, 3 chain ली, 4 double crochet की कली बनाएंगे, ऐसे ही अब हमारा यह round स्टार्ट होगा, उसके लिए देखें, अब आगे हम क्या करेंगे, 3 chain, एक, दो, तीन, और यहाँ पर देखें, यह दो chain है हमारी, फर्स्ट chain के साथ हम इसे जोइंट करेंगे, एक, दो, तीन, फिर नेक्स chain में जाकर इसे हम जोइंट करेंगे, एक, दो, तीन, धागा लेंगे, और फिर से हम 4 double crochet की कली बनाएंगे, यह 2 double crochet, 2 chain, और फिर से 2 double crochet, एक, दो, देखें, इस तरह से 1, 2, 3, अब देखें, यह हमारी 3 की chain है, धागा लेंगे, इस chain के अंदर से हम इस तरह से, double crochet, 3 chain, फिर से यहाँ पर double crochet, 1, 2, 3 chain, धागा लेंगे, और यहाँ पर हम 4 double crochet की कली बनाएंगे, देखें, कुछ इस तरह से, यह round हम देखें, यहाँ पर हमारी 1 जाली आएगी, यहाँ पर हमारे पास 1 जाली आएगी, और यहाँ पर हम, यह 4 double crochet की कली, फिर V, और फिर से 4 double crochet की कली बनाएंगे, इस तह से बनाते हुए हम यह round complete करेंगे देखे 9 round हमारे बनकर complete हो चुके है और 9 round के बाद देखे इसका लोग कुछ इस तह से आया है अब देखे यह हमारा 10 वे round है और 10 वे round में हम center में लेकर आएंगे और यहाँ पर हम 3 chain बनाएंगे धागा लेंगे और फिर से यहाँ पर हम double crochet दो chain और double crochet एक बार बनाया एक बार और बनाया यह हमारी 4 double crochet की कली बन गए अब देखे यहाँ पर हम 3 chain लेंगे तीन chain लेंगे धागा लेंगे और देखे यहाँ पर हमने second row में हमने यहाँ पर 8 double crochet बनाया था तो यहाँ पर भी हम आठ डबल क्रोश्य बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ देखिए आठ डबल क्रोश्य हमने बना लिया है अब फिर से तीन चेन लेंगे और यहाँ पर धागा लेकर हम चैर डबल क्रोश्य की कली बनाएंगे एक, दो, दो चेन लिया दो, देखिए दो चेन लिया फिर से हम यहाँ पर दो डबल क्रोश्य एक, एक और बनाएंगे दो दिखिए यह नए पैटरन हमारा यहाँ पर स्टार्ट हो गया है तो अब हम यहाँ पर फिर से तीन चेन लेंगे एक दो तीन और देखें यहाँ पर हमारा एक बचा था तो यहाँ पर हम इसे ज्वाइंट करेंगे एक दो तीन धाका लेंगे और यहाँ पर हम फिर से च्यार डबल क्रोशे की कली बनाएंगे एक बार बनाया दो दो चेन और फिर से हम यहाँ पर दो डबल क्रोश्य देखिए इस तरह से अब देखिए यहाँ पर हम यह वी है यहाँ पर हम तीन चेन लेंगे आठ डबल क्रोश्य बनाएंगे तीन चेन लेंगे और यहाँ पर हम 4 double crochet की कली बनाएंगे देखें सेम ऐसे ही बनाते हुए हम ये round complete करेंगे देखें 10 round हमारे बनकर complete हो चुके हैं और complete होने के बाद देखें इस कल कुछ सह से आया है और देखें कितना प्यारा हमारा ये pattern बना है अब हम इसमें 11 round स्टार्ट करेंगे और 11 round में देखें ये हमने यहाँ पर joint कर लिया था 10 round और इसे हमने slip stitch किया है यहाँ पर हम 4 double crochet की कली बनाएंगे एक, दो, तीन धागा लेंगे और double crochet, दो chain और फिर से यहाँ पर हम 2 double crochet बनाएंगे एक, दो, देखे इस ते यह हमने 4 double crochet की कली बनाएंगे दागा लेंगे और यहाँ पर ये देखें हमारे 8 double crochet है और देखें यहाँ पर हमने 3rd round में, 3rd round में हमने 1 double crochet, 1 chain, 1 double crochet लेकर बनाया था तो सेम ऐसे ही हम यहाँ पर बनाएंगे एक डबल क्रोश्य, एक चीन, फिर से एक डबल क्रोश्य, एक चीन, एक डबल क्रोश्य, एक चीन, फिर से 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 एक डबल क्रो देखे यह हमने इस तरह से बनाया है अब हम देखे इसमें तीन चेन लेंगे एक दो तीन धागा लेंगे और यहां पर देखे यह हमारी चार डबल क्रोशे की कली है यहां पर हम चार डबल क्रोशे बनाएंगे एक बार बनाया एक बार और बनाया दो चेन और फिर से हम यहां किच्ई कृप लिए डागा नेंगे एक मैं दुखरू बाली फीविकिया चिप करेंगे इस पार्ट को अब हम धागा नहीं भिडव Higher को फो भीन लेंगे यहां पर हम यह लिए एक मैं दो दोड़ चेन फिर से यहां पर दो डाबल करोशिया एक दो देखिए इस तरह से बनेगा फिर से तीन चेन और यहां पर हम आठ डबल क्रोशिया है तो आठ डबल क्रोशिया बनाएंगे और बीच में हम एक चेन के गैपिंग लेंगे तो देखिए इस तरह से इस तरह से बनाते हुए हम अपना ये 11 राउंड कम्प्लीट करेंगे देखिए 11 राउंड हमारे बनकर कम्प्लीट हो चुके हैं और अब हम इसे यहां पर जॉइंट करेंगे यह देखिए 4 डबल क्रोशिया कली हमारी यहां पर है और 4 हमारी यहां पर है तो अब हम इसे इस त तीन चेन लिए है, फिर से डबल क्रोशिया, दो चेन और फिर से डबल क्रोशिया, अब देखें तीन चेन लेंगे, एक, दो, तीन और यहां पर हम इसे जोइंट करेंगे, देखें इसे, एक, दो, तीन, फिर यहां पर जोइंट करेंगे, एक दो तीन फिर नेक्स्ट में एक दो तीन एक दो तीन एक दो तीन एक दो तीन चेन बनाई हमने और इसे हम यहाँ पर जोइंट करेंगे देखिए कुछ इस ताय से देखिए ऐसे हमारा यहाँ पर यह हमारा फोर्थ राउंग बना था देखिए यह वाला अब हम यहाँ पर हैं सेम यही पैटरन रपीट करते हुए हम आगे बढ़ते हुए जाएंगे एक दो तीन और यहाँ पर हम च्यार डबल क्रोशे की कली कर दिया था क्योंकि हमारा एक पैटरन कमप्लीट हो गया था अब हमे यहां पर यहाँ पर बनाए तो देखिए कर Greg थे हम यहां इहां पर यहां पर बनाएंगे तो देखिए कर यहां पर हम दो लेंगे सोरी तीन चेन हमने यहाँ पर तीन चेन ली है और डबल क्रोशे बनाए एक दो दो चेन और फिर से हमने यहाँ पर च्यार डबल क्रोशे की कली बनाई है देखिए अब यहाँ पर है यह जहां पर हमारी यह थीन रबल क्रोशे ने entre फिर से हमेरा यहाँ पर बनाया थी आना जिसमें हमने तीन चेन बनाई थी और इन दोनों कली इस लेए बनाइं पर टा सेम वैसे हैं तो नेक्स्ट राउंड में आएंगे, तो नेक्स्ट राउंड में देखिए, हम ये वाला पार्ट बनाएंगे, च्यार डबल क्रोशे की कली, तीन चेन और च्यार डबल क्रोशे की कली, वो हम यहां पर बनाएंगे, उसके बाद हम नेक्स्ट राउंड में आएंगे, तो ये वी complete करेंगे तो हम इसकी बनाकर मैं अब इसकी length complete करने के बाद फिर आगे आपको इसका final look दिखाऊंगे कि यह कैसा बन कराया है आपको सिर्फ यही repeat करना है बार-बार ध्यान रखना है कि जो हम यहां पर बनाया था सेम देखे यह वाला पार्ट अब हम यहां पर बनाएंगे यह हमारा आगे बढ़ता हुआ जाएगा ऐसे बार-बार हमारे यह pattern बढ़ते जाएंगे और repeat होते रहेंगे तो बनाकर हम अब इसकी length complete करेंगे देखे फ्रेंस फ्रोक हमारी बनकर complete हो चुकी है और देखे complete होने के बाद इसका look कुछ इस तरह से आया है देखे कितनी प्यारी हमारी यह फ्रोक बनी है और अब देखे और देखे काफी heavy हमारी यह फ्रोक बनी है और देखे यहां पर हमने जो last में यह देखे जो हमने last में यह पार्ट बनाया है यह वाला यह हमने जैसे यहां से बनाते थे एक दो दो रो बनाने के बाद हमने यहां पर यह देखिए वन डबल क्रोश्या वन चेन वन डबल क्रोश्या बनाया है और यहां पर हमने देखिए वन डबल क्रोश्या वन चेन बनाने के बाद इसके उपर हम यहां पर 4 double crochet बनाया है और फिर यहां पर joint करके बनाया है यह किनारी करना मैंने आपको पहले भी एक फ्रोक में बताया हुआ है सेम वैसे ही हमें बनाना है अगर आपको नहीं आपने वो वीडियो देखी है तो लिंक आपको description box में मिल जाएगा वहां से यह देखकर आप यह फ थेंक यू